You are most welcome at our channel lajawab khana swad ka nazrana। आइए बनाते हैं घर में मौजूद बेसिक चीज़ों से बहुत ही क्रिस्पी, टेस्टी और स्वीट बेकरी स्टाइल लाजवाब कोकोनट कुकीज़। ये बहुत ही झटपट से बनते हैं और इसे बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए बनाते हैं। और अगर मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर दें, बगल में बेल के आइकन को प्रेस कर दें और लाइक कर दें। इससे मुझे और अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने की इंस्पिरेशन मिलती है। तो इसके लिए हमें चाहिए आधा कप बटर, जो कि हमें रूम टेम्परेचर पर लेना है, सॉफ्ट पर मेल्टेड नहीं होना चाहिए। तो इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और आप हैंड ब्लेंडर का भी यूज़ कर सकते हैं या विस्क से भी मिक्स कर सकते हैं। एक से दो मिनट इसे हम विस्क करेंगे जिससे ये लाइट और क्रीमी सा हो जाएगा। अब देखिए बटर का कलर भी लाइट हो गया है और टेक्सचर भी बढ़िया सा क्रीमी आ गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे तीन चौथाई कप या 150 ग्राम पिसी हुई चीनी और फिर विस्कर से विस्क कर लेंगे। तो पहले वन नंबर पे तीन मिनट के लिए विस्क करेंगे और फिर मीडियम पर विस्क करेंगे। बीच बीच में स्पून से इसको मिक्स करते रहें कि जिससे चीनी और बटर अच्छे से मिल जाएं, कहीं चीनी के पार्टिकल्स रह ना जाएं। अब देखिए हमें जब तक विस्क करना है या मिक्सिंग करनी है जब तक कि ये ऐसे बिल्कुल स्मूथ ना हो जाए। तो हमें बिल्कुल ऐसा स्मूथ लाइट सा टेक्सचर इसका बनाना है। फिर हम इसमें डालेंगे आधा कप डेसिकेटेड कोकोनट या नारियल का पाउडर। अब हम बाउल पर एक छन्नी रखेंगे और एक कप मैदा छान लेंगे और इसी में आधा टीस्पून बेकिंग पाउडर भी डालकर छान लेंगे। अच्छा, मैदे को छान के ज़रूर डालें क्योंकि छानने से इसमें जो भी इम्प्योरिटीज़ होगी तो वो निकल जाएगी। अब इन सब चीज़ों को स्पून से मिक्स करेंगे और इसे हल्के हाथ से ही मिक्स करेंगे, ज़्यादा ज़ोर लगा करके इसको मिक्स नहीं करना है हमें। तो अब मैं इसे हाथ से मिक्स कर लूँगी और ज़रूरत लगे तो एक दो टीस्पून आप इसमें दूध मिला लें और एक सॉफ्ट सा डो बना लें। तो देखिए ये सॉफ्ट और स्मूथ सा कुकीज़ के लिए हमारा डो तैयार है बिल्कुल। अब हम एक बेकिंग ट्रे लेंगे और बेकिंग ट्रे की जगह आप स्टील की प्लेट्स भी यूज़ कर सकते हैं जो सभी के घरों में मौजूद होती है। और उस पर बेकिंग पेपर या अगर बेकिंग पेपर नहीं है तो प्लेन ए फोर साइज़ के पेपर को भी काट कर लगा सकते हैं। अब हम उस पर ऑयल लगाएंगे और ग्रीस कर लेंगे। इससे क्या होगा कि हमारी कुकीज़ जो हैं वो नीचे चिपकेंगी नहीं। अब हम छोटी-छोटी सी बॉल्स इस तरह से बनाएंगे। साइज़ आप अपने हिसाब से देख लें, लेकिन ये कि बहुत बड़ी साइज़ नहीं बनाइए वरना अंदर से कच्ची रह सकती हैं। अब इसे हथेलियों के बीच में रखकर इस तरह से हल्का सा प्रेस कर लेंगे और फिर थोड़ा सा नारियल पाउडर एक साइड से इस तरह से लगा देंगे और इससे कुकीज़ का टेस्ट बहुत अच्छा आता है और ये बिल्कुल बेकरी जैसी बनती हैं।
इसी तरह से सारी कुकीज़ तैयार करेंगे और 15 से 20 मिनट के लिए इसे हम फ्रीज़ में रख देंगे। फ्रीज़ में रखने से जब आप कुकीज़ को बेक करेंगे ना तो ये बिखरेंगी नहीं, बिल्कुल परफेक्ट बनेंगी, एकदम बेकरी की तरह। तो याद से इसे 15 से 20 मिनट के लिए बनाकर फ्रीज़ में ज़रूर रखना है और फिर बेक करना है। तो जैसा कि मैंने कहा था कि आज हम घर के मौजूद चीज़ों से ही कुकीज़ बनाएंगे, तो आज हम कुकीज़ अपने देसी ओवन पर बनाएंगे, मतलब गैस पर बनाएंगे और वो भी भगोने या कढ़ाई में। तो बेक करने के लिए मैंने गैस पर एक भगोना लिया है। इसमें हम एक कप नमक डालेंगे। यही नमक मैं बार-बार बेकिंग के लिए यूज़ करती हूँ, इसलिए इसका कलर थोड़ा सा चेंज है। अब इस पर एक कटोरी या स्टैंड रख देंगे और ढक्कन लगा देंगे। अच्छा, हमें इसे प्रीहीट करना है तो मीडियम फ्लेम पर 8 से 9 मिनट इसे हम गर्म होने देंगे। तो अब हमारा ओवन भी प्रीहीट हो गया है और कुकीज़ को भी फ्रीज़ में रखे हुए 15 से 20 मिनट हो गए हैं। तो अब हम कुकीज़ को निकालेंगे और इसमें संभाल कर, क्योंकि ये बहुत गर्म है तो अपने हाथों को बचाकर या ग्लव्स लगाकर कुकीज़ को इसमें रखेंगे और फिर ढक्कन को बंद कर देंगे और आंच को मीडियम टू स्लो रखेंगे। हम इसे 12 से 15 मिनट के लिए बेक करेंगे और 10 मिनट से पहले इसे खोलकर नहीं देखना। 10 मिनट के बाद आप चाहें तो एक बार चेक कर लें। तो देखिए करीब 15 मिनट लगा है मुझे बेक करने में और कुकीज़ बिल्कुल रेडी हैं और इतनी अच्छी खुशबू आ रही है ना, बेकिंग करो तो बहुत अच्छी खुशबू पूरे घर में फैल जाती है और दूर दूर तक आस पड़ोस को भी पता चल जाता है कि कुछ बढ़िया बेकिंग वेकिंग हो रही है। जब ये थोड़ा हाथों से छूने लायक ठंडा हो जाए तो फिर हम इसे एक जाली पर रख देंगे, जिससे ये और भी क्रिस्पी और क्रंची हो जाएंगे। तो देखिए घर की ही चीज़ों से बिना ओवन और बहुत ही आसानी से हमारे बड़े ही लाजवाब और बेहतरीन कोकोनट कुकीज़ तैयार हैं और ये इतने टेस्टी होते हैं कि आप बेकरी से लाना भूल जाएंगे। और देखिए कितना अच्छा इसका कलर आया है और इसको मैं तोड़ के दिखाती हूँ आपको कि ये कितना क्रंची बना है। चलिए फिर देर किस बात की है, आप भी बनाइए और अपनी फैमिली और मेहमानों से तारीफ़ें पाइए। उम्मीद करती हूँ ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। आप लोग मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए और बेल के आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आपको हमारी रेसिपी सबसे पहले देखने को मिलेंगी। और कमेंट्स करना बिल्कुल ना भूलिएगा, इसका मुझे बहुत इंतज़ार रहता है।